ओके, जो थंबनेल में आपने टाइटल पढ़ा वो सही है। हाँ, मैं तो फंस गया, बताता हूँ क्यों। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Radhe Shyam, साउथ के सुपरस्टार Prabhas की मूवी हो चुकी है थिएटर में रिलीज हिंदी डबिंग के साथ। एक्चुअली डबिंग क्या ही कहूँ, मूवी आधी हिंदी में ही है। आई I mean mean, आधे से ज्यादा पिक्चर हिंदी में ही शूट हुई है, तो कैरेक्टर्स भी आपको रियल टाइम हिंदी में ही बोलते हुए दिखाई देंगे। बात करें स्टोरी की तो देखो, एक तरफ है Prabhas और उसकी लव लाइफ पर, जहां विक्रमादित्य के हाथ में लव लाइन नहीं है, यानी प्यार की लकीर ही नहीं है। पर एंट्री होती है एक लड़की की, जिसकी वजह से वो आखिरकार प्यार में पड़ ही जाता है। पर अगर उसके हाथ में प्यार की लकीर ही नहीं तो क्या विक्रमादित्य और उस लड़की का प्यार आगे बढ़ पाएगा या नहीं, उसी पर बेस्ड ये मूवी है। वैसे देखा जाए तो ये एक सिंपल सी लव स्टोरी है जिसमें सेम ओल्ड टॉपिक को लिया गया है, लड़की लड़का, प्यार, प्यार में आने वाली रुकावटें और लास्ट में आम, वो तो आप मूवी में देखो ना, स्पॉइलर थोड़े ना दूंगा। बस इस स्टोरी को थोड़ा अलग बनाने के लिए इसमें एक ट्विस्ट जोड़ा गया है palmistry का, जो अलग तो है, कभी कभी वर्क भी करता है। देखो, डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक स्पेल काम कर सकता है तो palmistry क्यों नहीं। और हमारे इंडिया में तो हाथ देखकर भविष्य बताना ये कोई नई बात नहीं है, पर इसी palmistry को कुछ ज्यादा ही आगे और सुपर ह्यूमन कैपेबिलिटी के साथ जोड़ा गया है, जो थोड़ा एकदम थोड़ा सा ज्यादा लगा। हालांकि बीच में साइंस और palmistry के बीच छोटी सी जंग भी दिखाई है। I mean palmistry सही या साइंस, इसके बीच क्या सही है और क्या गलत, इसको लेकर एक सीन दिखाया गया है और लास्ट में इसी बात को जस्टिफाई भी किया गया है, जो आपको फिल्म देखने के बाद पता चल ही जाएगा। फिल्म सवा दो घंटे की है, जो एब्सोल्युटली ओके है, ना लंबी ना ज्यादा शॉर्ट, और कहीं पर भी बोर तो बिल्कुल भी नहीं करेगी। एंगेजिंग है, बैकग्राउंड्स काफी अच्छे हैं। ज्यादातर शूटिंग शायद रोम इटली में हुई है, पर कुछ एक सीन के पीछे ग्रीन स्क्रीन के इस्तेमाल का पता चल भी जाता है, जो नहीं होना चाहिए था। इसमें समुन्द्र में उठे तूफान के बीच का एक सीन है, सुनामी का सीन, जो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा, वो काफी अच्छा था और उसी सीन को देखकर लोग इसे देसी टाइटैनिक भी बोल रहे थे, पर वैसा का इसमें कुछ नहीं है। फिल्म में चार गाने हैं जो ओके ओके है, तीन तो इसके फर्स्ट हाफ में ही है। एक हॉस्पिटल दिखाया है वहां रोम में, जिसमें काम करने वाले पेशेंट्स और डॉक्टर्स भी सारे इंडियंस ही थे, पता नहीं कैसे पर थे। सबसे बड़ा निगेटिव पॉइंट है इसमें Prabhas की आवाज। I mean अगर आप हिंदी में उतने प्रोमिनेंट नहीं हो तो डबिंग आर्टिस्ट है ना, उनसे करवा लो। I mean जब भी Prabhas का डायलॉग मैं सुन रहा था, ऐसा लग रहा था कि बड़ा ही सोच समझ कर ठहराव के साथ हिंदी बोलने का ट्राई कर रहे थे, जो कि सच कहूं तो नकली नकली सा लग रहा था। बाकी मूवी में कुल मिलाकर तीन किसेस है, एक छोटा सा बेड सीन है जो इंटीमेट तो नहीं कह सकते, ठीक है चलता है वैसे वाला बेड सीन, तो हाँ फैमिली के साथ देख सकते हो। बाकी ओवरऑल अगर बात करूं तो हाँ टाइम पास है, करना है तो कर लो। मैं दूंगा इस मूवी को two point five out of five stars. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।